एवरीवन, आपका हमारे YouTube channel पर स्वागत है। तो अगर आप भी ncweb में admission करवाने के लिए रजिस्ट्रेशन करवाने वाले हैं 2023 में ug में admission लेने के लिए, यानी कि अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज में अगर आपका admission लेना है, ठीक है, ncweb में, तो अगर आप रजिस्ट्रेशन करवाने वाले हैं तो रजिस्ट्रेशन करवाने से पहले मैं आपको कुछ काफ़ी ज़रूरी बातें बता देती हूँ, तो आप वो ज़रूर जान लीजिएगा, तभी रजिस्ट्रेशन करवाने जाइएगा, ठीक है। क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स होते हैं उनको पता नहीं होता है एंड वो बाद में उनसे मिस्टेक हो जाती है रजिस्ट्रेशन के टाइम पर, जिससे फिर उनका admission नहीं हो पाता, कैंसिल हो जाता है। तो इसलिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी बातें हैं ये, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। इसके अलावा हमारे चैनल पर अगर आप नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि इसी चैनल के माध्यम से हम आपको ncweb से जुड़ी सारी अपडेट प्रोवाइड करवाते रहेंगे टाइम टू टाइम, ताकि आपको इन फ्यूचर कोई भी दिक्कत ना हो, कोई भी आपसे मिस्टेक ना हो admission लेते टाइम, ठीक है। तो चलिए अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, जानते हैं ncweb admission 2023 के बारे में कुछ ज़रूरी बातें। देखिए, जब आप ncweb admission के लिए ug का प्रोस्पेक्टस देखेंगे ncweb का, तो उसमें साफ-साफ कुछ ज़रूरी बातें लिखी हुई है, ठीक है, जिन पर आपको ज़रूर गौर फरमाना चाहिए। तो चलिए देख लेते हैं। Only women candidates residing in NCT Delhi will be eligible for admission to UG courses। मतलब कि ncweb में सिर्फ दिल्ली में रहने वाली वीमेन को ही admission मिलता है, ठीक है, गर्ल्स को ही admission मिलता है, जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं उन्हीं को इसमें admission मिलता है, ठीक है। इसके लिए आपको अपना रेजिडेंस प्रूफ भी देना होता है रजिस्ट्रेशन के टाइम पर। रेजिडेंस प्रूफ में आप कुछ भी दे सकते हैं, जैसे Aadhaar card, voter identity card, passport या ड्राइविंग लाइसेंस या फिर राशन कार्ड, बट जो भी आप देंगे वो आपके नाम पर ही होना चाहिए। तो सबसे बेटर मैं आपको यही बोलूँगी कि आप अपना आधार कार्ड लगा दीजिएगा, ठीक है, रेजिडेंस प्रूफ के तौर पर, क्योंकि आधार कार्ड आमतौर पर सबका ही होता है, सबके पास होता है, ठीक है। तो आपके पास आपके नाम का आधार कार्ड होगा तो आप आधार कार्ड अपना लगा दीजिएगा। बट एक बात का ध्यान रखिएगा, आपका जो आधार कार्ड है वो दिल्ली का ही होना चाहिए, दूसरे स्टेट का आधार कार्ड आपको नहीं लगाना है। नेक्स्ट देखिए क्या लिखा हुआ है, the candidate are advise to take admission in ncweb centre near the residence. मतलब कि आप जब admission लेंगे ncweb में अपना रजिस्ट्रेशन के दौरान, जब आपको कॉलेज का नाम सिलेक्ट करना होगा तो आप वही कॉलेज सिलेक्ट कीजिएगा जो आपके घर के पास में है। क्योंकि क्या होता है, कई बार स्टूडेंट अपना कॉलेज सिलेक्ट कर लेते हैं, बाद में वो सोचते हैं कि ये कॉलेज तो काफ़ी दूर पड़ गया, तो वो चेंज करवाते हैं फिर सेंटर। बट एक बार आप जो कॉलेज चूज़ कर लेंगे वो सेंटर वही रहेगा आपका फिक्स, ठीक है, आप वो चेंज नहीं करवा सकते।
तो इसलिए रजिस्ट्रेशन पर जाने से पहले, रजिस्ट्रेशन करने से पहले मैं आपको ये बोलना चाहूँगी कि आप पहले अपना मेक श्योर कर लीजिए कि कौन से कॉलेज में आप एडमिशन लेना चाहते हैं, क्योंकि जब आप रजिस्ट्रेशन करेंगे तभी आपको ये इन्फॉर्मेशन फिल करनी होती है कि आपको कौन से कॉलेज में एडमिशन लेना है। तो आप अभी डिसाइड कर लीजिए कि आपको किस कॉलेज में एडमिशन लेना है। जिस कॉलेज का आप नाम अभी फिल करेंगे रजिस्ट्रेशन के दौरान, आपको कट ऑफ आने पर उसी में एडमिशन मिलेगा। अगर आप सोचते हैं कि कट ऑफ आने पर दूसरे कॉलेज में एडमिशन ले जाए, ले ले तो ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो आप अभी डिसाइड कर लीजिएगा कि कौन से कॉलेज में आपको एडमिशन लेना है, बाद में सेंटर आपका फिर चेंज नहीं होगा, ठीक है। ऑल एडमिशन आप provisional till confirmed by university, सभी के एडमिशन जो है वो प्रोविजनल रहेंगे। एक बार जब सबके एडमिशन हो जाएंगे तो दिल्ली यूनिवर्सिटी के द्वारा आपका एडमिशन कंफर्म कर दिया जाएगा, ठीक है। मिनिमम 66% अटेंडेंस जो है वो आपकी मैंडेटरी होगी। तो वो सभी स्टूडेंट्स जो ncweb से एडमिशन लेना चाहते हैं उनको इस बात का ध्यान रखना है कि उनको मिनिमम 66% अटेंडेंस अपनी करनी होगी, ठीक है। अगर वो सोचे कि वो कॉलेज में एक भी दिन ना जाए या फिर एक दो दिन ही जाए तो फिर ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा, उनको फिर एग्ज़ाम में काफ़ी दिक्कत हो सकती है, ठीक है। तो अगर आपको पता ही होगा आपको कि आपके लिए पॉसिबल है या नहीं 66% अटेंडेंस करना। अगर आप जॉब वगैरह करते हैं एंड आपके लिए पॉसिबल नहीं है इतनी अटेंडेंस करना तो आप सोर्स से ले लीजिएगा एडमिशन। बट ncweb से अगर आप एडमिशन लेते हैं तो आपकी मिनिमम 66% अटेंडेंस होनी ही चाहिए, ठीक है। इसके अलावा जब आपका एडमिशन कंफर्म हो जाएगा कट ऑफ आने के बाद, तो अभी कट ऑफ आने में वैसे टाइम है, जैसे कट ऑफ आएगी हम आपको इसी चैनल के माध्यम से अपडेट दे देंगे, आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। कट ऑफ आने के बाद जब आप अपना एडमिशन ले लेंगे तो आपके कॉलेज की तरफ से ग्रुप भी बन जाएंगे एंड then orientation programme होगा आपका, जिसमें आपको कॉलेज में बुलाया जाएगा। उसके लिए आपके पास जीमेल आ जाएगा, जीमेल पर मेल आ जाएगा, तो आप वहाँ पर देखकर फिर जब भी आपका ओरिएंटेशन प्रोग्राम हो आप तब जा सकते हैं, ठीक है। वो तो खैर अभी उसमें काफ़ी टाइम है क्योंकि अभी तो रजिस्ट्रेशन ही चल गए हैं। रजिस्ट्रेशन ख़त्म होने के बाद कट ऑफ आएगी, 4 से 5 आपकी कट ऑफ आती है। तो स्टूडेंट को काफ़ी डर है, कुछ बच्चों को बोलते हैं कि उनकी 60% मार्क्स है ट्वेल्थ में, 65% मार्क्स है, तो उनका एडमिशन होगा या नहीं। तो देखिए 60 और 65 वालों का भी एडमिशन हो जाता है, ठीक है, बट उनका एडमिशन जो है वो फोर्थ कट ऑफ में, थर्ड या फोर्थ कट ऑफ में होता है, ठीक है। तो ये बात रहती है, आपका एडमिशन हो तो जाएगा बट आपका थर्ड कट ऑफ या फोर्थ कट ऑफ आने के बाद होगा। कई बार स्पेशल कट ऑफ भी निकाली जाती है कॉलेज के द्वारा, अगर सीट्स बच जी बची होती है तो स्पेशल कट ऑफ भी निकाली जाती है, तो आप उस बात की टेंशन मत लीजिए, ठीक है। एडमिशन तो मिल ही जाना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग। पिछले साल भी प्रीवियस ईयर में भी काफ़ी स्टूडेंट्स जो थे उनको एडमिशन मिल गया था, ठीक है। तो इस बात की आप टेंशन मत लीजिए। आप अपना रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए ncweb में, ठीक है। जैसे ही कट ऑफ आएगी हम आपको अपडेट दे देंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, वीडियो को शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा ताकि आपके फ्रेंड्स को भी जानकारी मिल सके। Thank you very much.